हलो आज आज हम आपको बोपाल की सबसे महसूर प्रेटा हिस्तल लेके जा रहे हैं यह बोपाल सेर की सबसे उची जगे पर इस्तित है जेन मंदिर जो कि आपने सुना ही होगा बोपाल में सबसे महसूर प्रेटा हिस्तल है यहां बहुत ही प्रेटन आते हैं दूर दूर से इस सुन्दर पाड़े देखने को मिलेगी यहां से उपर से और पास में गुमावता रास्ते में आपको सनी देव का मंदीर सनी देव अगवान का मंदीर और शिव जी का मंदीर आपको देखने को मिलेगा जो वीडियो में देखना भी अपने सभी तरसी सुन्दर तरसी वीडियो मिलेगा तो चलते हैं मंदर कि यहां सडकमार्ग और टोफवे की सूइदा उपलब जहीं यहां पर ऊपर सूंदर दश्चे भी उपर से देखा सकता है जयन मंदर को पर इस रियता पहुंशने के लिए सडकमार व्लोफवे की सूइदा उपलब जहें यहां पर आप अपने कार या बाइक से भी आराम से जा सकते हैं जेन मंदरे में जाते समय हम लोग нож सीव मंदर ये जो बिमावदा रास्तर हम देख रहे हैं ये सीव मंदर भी आपको देखने को मिलदा है और जेन मंदर के पास में या उपर गाडन बना है जो बहुत ही सुन्दर गाड़न है बहुत ही अच्छा गाड़न है वापर और आप जेन मंदिर में जाने की सोच रहे हैं यहां आने की सोच रहे हैं तो सुबह और साम के समय आना चाहिए क्योंकि मंदिर के खुलने के समय निशित है यह दोफेर के समय को बंद रहता है मंदिर दो फेर 12 से चार बज़े तब यहां बन रहता है यहां जेम यह मंदिर बहुत सुंदर है जेम मंदर की दिवारा जो भी मंदिर मायांको दिखाएंगे दिवारा होствен चुंदर कारिग्रे आपको तो यहां के विजट करें यहां पेजर को लएज और इसकूल के बथे यहां देखने के लिए तो यह खेलने का भी बहुति अच्हा बंदॉबस्त है उपा hoch updating पीने होटल लेस्टोरेंट टाइप का वना है उपर गार्डन के मंदिल के पास महीं तो यहां सभी लुप्त उड़ा सकते हैं रोपवेश आप जा सकते हो रोपवेश से बोपाल का पूरा दर्सिया आपको देखने को मिलेगा उपर का दर्सिया तो बहुत ही प्यारा हो इस अ अब अपनी बाइक से आराम से यहां आपके विजिट कर सकते हैं करीवेशा लगेगा आपको यहां आकर हम थो के लिए हम तो पयदल गे थे यहांसे Fedal यहांसे यहां इन मंदर में गे थे हम बहुत ही अच्छा लगा था हम सामकुर्ठ साम चार सार बजा गे थे 16 जया अगाँएkm पेदल यातरा से हम जेन मंत्री में पहूंच गए थे तो आप आराम से पेदल भी जा सकते हो और आपके पास में बाइक और कार है तो आप आसरनी से जा सकते हो इसमें कोई मतलब दुरगडणा नहीं होगी आपको अच्छा रास्ता है एक दो गुमाउ है उसमें तो आराम से बागी बहुत ही अच्छा रोड है यहां पर तो फैनली हम जेन मंदिर के पास में आ चुके हैं तो देख चबते हो कि यहां का नजरा बहुत अच्छा है और बहुत सरे टुरिस्टी में बाइक लेक आए हैं जो अभी देख रहे हैं वीडियो के अंदर बाइक से आये हैं यह है जेन मंदिर का तो चलते हैं मंदिर के अंदर और दिखाते हैं मंदिर का वीव और आपको बचा देते हैं कि वीडियों बनाना यहां पर मंदिर के अंदर का वीडियों बनाना अलाव ही हैं हमने अंदर का वीडियों सूट निक हैं बाहर का दर से पूरा हमने सूट करने भ यहां साम के टाइम में बहुत सारे टूलिक आते हैं और यहां का साम के टाइम में नजारा दूर्ट में लाइप होता है, यहां के बहुत सारे दूर्ट लगती है यहां के बहुत सारे दूर्ट लगती है चलते हैं मंदिर के अंदर और आपको जर्शन कहते हैं तो देख सकते हैं बहुत सरा टुरिस्कार लेकी वे आएं यहां पर यहां पर पेदल जाने का मज़ा भी और बहुत भी अच्छा है यहां पर पेदल आएंगे आपको अच्छा लगेगा आपको एक यहां पर सपून मिलेगा तो हम यहां पर पहुंच चुटा है यहां पर वेर्फिए की है यह बोली तक बहुत दिक्रा हो तिक्रा सामने TALA पी रहा है चारे प्रत्त बहुति प्यारा भी है यहां से देड़ने को जो के आंपर बिज़ित करेख leo तो यहां के सब सक् Всёक्राइव है है यह गार्डन है गार्डन के वहीं से हमने यह बौपाल का व्यूट किया था पूरा यह रोपवे के पोल लगए है उपर जो आप देख रहे थे अभी कि यह बौपल का तालावे मसु तालावे यहां पर भी बहुत सार टूरिष्ट आते हैं यह होटल है जो सामने देख रहे हैं यह होटल है यह नीचे से को ट्रोली आईए रोपवे में बेट के आ रहे हैं जो वीडियों देख रहे हैं आप साइड चल रही है तो आप यहां के विजिट करें बहुत ही अच्छा व्यू है यहां का जेन मंतरी को देखने के लिए और बर्क्षेख च्ट्टानि रहे हैं यहां के लृटिती जो वीटाव को सुल Då आईए यह हो झाल को देखने के कि ड समय है यह हैं hallमार्ण में बाज़िज करें भार दिखने का दिर